नमस्कार दोस्तों, चत्तीसगर की ताजा खबर में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है शादी समारो से वापस लोट रही नाबालिग लड़की के साथ चार लोगों ने किया दुशकर्म सीतापुर, शादी से घर वापस आ रही नाबालिग लड़की से दुशकर्म के चलते चार आरोपियों को गिरफतार किया गया है रेप करने वालों में से तीन आरोपी नाबालिग बताय जा रहे हैं एहम बात यह है कि सूचना मिलते ही पुलिस ने 24 गंटे के अंदर एक आरोपी को गिरफतार कर जेल भेज दिया और तीन नाबालिग आरोपियों को बाल सुधार ग्रह भेजा है सीतापुर के प्रताबगर कवर पारा की रहने वाली नाबालिग लड़की 31 मार्च को अपने रिष्टेदार के घर शादी में गई थी बता दें, रिष्टेदार का घर लड़की के घर से ज़्यादा दूरी पर नहीं था तकरीबन राद 12 बजे शादी से घर वापस लोट रही थी तभी अचानक 22 साल का आकाश चोधरी अपने तीन नाबालिग दोस्तों के साथ लड़की को बीच रास्ते में रोक कर धमकाने लगा और चारों ने उसके साथ दुशकर्म किया इस घटना के बाद से नाबालिग लड़की बहुत ज़्यादा दर गई है हाला कि आरोपियों के चंगूल से निकल कर किसी तरह अपने घर पहुची और परिवार वालों को इस बात की जानकारी दी जैसे ही इस बात की सूचना परिवार वालों को मिली तो उन्होंने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाए जिसके बाद धारा 365, 376, 506 और Poxo Act की धारा 6 के तहत अपराद दर्ज करते हुए पुलिस प्रशासन ने आरोपियों को गिरफतार कर लिया